नमस्कार दोस्तों, मैं गौरव शर्मा स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल अध्ययन कोचिंग पॉइंट में। तो दोस्तों आज का टॉपिक है विभिन्न खेलों से संबंधित प्रश्न है, ठीक है। तो बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन की ओर। हाल ही में किस खिलाड़ी को अखिल भारतीय खेल परिषद में शामिल किया गया है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड, उपयुक्त दोनों, मतलब दीपा मलिक और योगेश्वर दत्त दोनों को ही अखिल भारतीय परिषद में शामिल किया गया है। अभी दीपा मलिक क्या है? दीपा मलिक एक पैरा एथलेटिक हैं और जबकि योगेश्वर दत्त जो हैं वो एक पहलवान हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आ जाता है, हाल ही में किस देश ने 2022 में होने वाले राष्ट्रमंडल खेलों में न शामिल होने का फैसला वापस ले लिया है? सही आंसर होगा इसका ऑप्शन नंबर एक, भारत। भारत ने पहले ये फैसला लिया था कि वह राष्ट्रमंडल खेलों में शामिल नहीं होगा, परंतु उसने वो वापस ले लिया है। और ये इसका एक महत्वपूर्ण कारण ये है कि राष्ट्रमंडल खेल से शूटिंग को हटा दिया गया था और शूटिंग में सबसे ज़्यादा जो है भारत वो लाता है। तो देखो इसका कारण है कि हाल ही में शूटिंग को राष्ट्रमंडल खेलों में न शामिल किए जाने के कारण भारत ने हिस्सा नहीं लेने का फैसला लिया था, पर अब भारत ने भाग लेने का हिस्सा ले लिया है। राष्ट्रमंडल 2022 के जो गेम होंगे वो बर्मिंघम, बर्मिंघम इंग्लैंड में होंगे, ब्रिटेन में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आ जाता है, दुबई में आयोजित ग्लोब सॉकर अवार्ड में सर्वश्रेष्ठ पुरुष खिलाड़ी का अवार्ड किसे मिला है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, क्रिस्टियानो रोनाल्डो। क्रिस्टियानो रोनाल्डो को ग्लोब सॉकर अवार्ड मिला है। और क्रिस्टियानो रोनाल्डो कहाँ के खिलाड़ी हैं? ये ये पुर्तगाल के फुटबॉलर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आ जाता है, इंटरनेशनल टेबल टेनिस महासंघ आईटीटीएफ रैंकिंग में अंडर ट्वेंटी पुरुष एकल वर्ग में किसे पहला स्थान प्राप्त हुआ है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number two, Manav Thakkar. Manav Thakkar को ये पहला स्थान प्राप्त हुआ है। और ये लिएंडर पेस जो हैं ये भारतीय खिलाड़ी हैं। ये लिएंडर पेस जो हैं ये इन्होंने संन्यास लेने की घोषणा कर ली है। आईटीटीएफ की का हेडक्वार्टर जो लुसाने स्विट्जरलैंड में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हाल ही में किस ऑलराउंडर क्रिकेटर ने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास लेने की घोषणा की है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, इरफान पठान। इरफान पठान ने सभी प्रारूपों से संन्यास लेने की घोषणा कर दी है। ये गुजरात में रहने वाले हैं इरफान पठान। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आ जाता है, हाल ही में सीआरपीएफ द्वारा फोर्थ अखिल भारतीय पुलिस जूडो क्लस्टर चैंपियनशिप 2019 का आयोजन कहाँ किया गया?
तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, दिल्ली में। दिल्ली में ये किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हाल ही में सुनीता लाकड़ा ने संन्यास लेने की घोषणा की, वे किस खेल से संबंधित हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number two, Sunita Lakra hockey से संबंधित हैं, भारतीय हॉकी टीम की खिलाड़ी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आ जाता है, हाल ही में तिरसठवीं राष्ट्रीय निशानेबाजी चैंपियनशिप पुरुषों में 10 मीटर एयर पिस्टल स्पर्धा में स्वर्ण पदक किसने जीता? तो सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर एक, सौरभ चौधरी। ये यूपी के मेरठ से रहने वाले हैं सौरभ चौधरी, और इसका जो आयोजन किया गया था वो मध्य प्रदेश में किया गया था। इससे संबंधित कुछ और पुरस्कार के बारे में पढ़ लेते हैं। जो शूटर जीना खित्ता है हिमाचल प्रदेश की, उन्होंने वो भी गोल्ड मेडल जीते हैं टेन मीटर एयर राइफल में, ठीक है, शूटर जीना खित्ता। नेक्स्ट आता है आपका मनु भाकर। मनु भाकर जो हरियाणा से हैं, इन्होंने चार गोल्ड मेडल जीते हैं, इंडिविजुअल और टीम दोनों को मिला के, इंडिविजुअल और टीम के मिला के, और ये टेन मीटर एयर पिस्टल में। फिर नेक्स्ट आपका अनीश भवन, अनीश भनवाला। अनीश भनवाला भी हरियाणा से हैं, ठीक है, इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है 25 मीटर रैपिड फायर पिस्तौल में, ठीक है। नेक्स्ट और देख लेते हैं टॉप शूटर जो अवार्ड है टॉप शूटर, वो सौरभ चौधरी को मिला है, ये मेरठ के हैं, उत्तर प्रदेश के, और इन्होंने ten ten metre air pistol में ये इन्होंने जीता है। उसके बाद आया था विजयवीर सिंधु जो चंडीगढ़ से हैं, उन्होंने तीन गोल्ड मेडल जीते हैं। जीतू राय, जीतू राय ने टीम गोल्ड टीम गोल्ड जीता है, मतलब टीम के साथ गोल्ड जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एक ओवर में छह छक्के लगाने वाले विश्व के सातवें बल्लेबाज बन गए हैं। सही आंसर है इसका option number four Leo Carter. एक ओवर में छह छक्के लगाने वाले विश्व के सातवें बल्लेबाज, इसका मतलब छह बल्लेबाजों ने ये कारनामा पहले भी कर चुका है। तो देखते हैं, लियो कार्टर न्यूजीलैंड के हैं और ये देख लेते हैं छह बल्लेबाज कौन कौन थे। तो कार्टर के अलावा सबसे पहले जो वेस्ट इंडीज के गैरी सोबर्स ने मारे थे छह छक्के, फिर भारत के रवि शास्त्री और युवराज सिंह, भारत के दो प्लेयरों ने मार रखे हैं, और दक्षिण अफ्रीका के हर्षल गिब्स, ठीक है, और इंग्लैंड के रोस विटली और अफगानिस्तान के हजरतुल्लाह जजई ने मारे हैं, और उसके बाद ये लियो कार्टर ने मारे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आ जाता है, आयु संबंधित धोखाधड़ी के मामले में किस खिलाड़ी को एक वर्ष के लिए रणजी ट्रॉफी खेलने से निलंबित कर दिया गया है? सही आंसर है इसका option number two, Manjot Kalra को। मंजोत कालरा ने देखो इन्होंने अंडर नाइन, धोखे से अंडर नाइनटीन भी खेल ली थी और अंडर ट्वेंटीन भी खेल ली थी, तो इनको उम्र के हेर फेर के हिसाब से इनको एक साल के लिए निलंबित कर दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आ जाता है, खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम का पहला संस्करण किस शहर में आयोजित किया जाएगा? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर टू, उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर में खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम का पहला संस्करण आयोजित किया जाएगा।
और इसमें किया गया और इसमें जीता कौन कौन है ये देख लेते हैं। पंजाब यूनिवर्सिटी भी, भी इसमें सत्रह गोल्ड मेडल हैं, अट्ठारह सिल्वर हैं, दस और कुल मिला के फोर्टी फाइव पंजाब यूनिवर्सिटी। और दूसरे नंबर पे सावित्री बाई फुले पुणे यूनिवर्सिटी सत्रह गोल्ड, ग्यारह सिल्वर और नौ ब्रॉन्ज हैं। उसके बाद टोटल सैंतीस, तीसरे पे पीबीआई। तो आपको बस फर्स्ट याद रखना है कि जीता कौन है और उसने कितने गोल्ड मेडल जीते हैं, ये याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, किस देश के फुटबॉलर डेनियल डेनियल डी रासी ने संन्यास की घोषणा की है? सही आंसर है इसका option number two, Italy. Italy के फुटबॉलर हैं ये डेनियल डी रासी, इन्होंने संन्यास लेने की घोषणा कर दी है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आ जाता है, राष्ट्रीय डोपिंग रोधी एजेंसी ने किस महिला भारोत्तोलक को चार साल के लिए प्रतिबंधित कर दिया गया है? सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर एक, सरबजीत कौर। सरबजीत कौर को चार साल के लिए प्रतिबंधित कर दिया है। इसी तरह से एक रेसलर हैं रविंद्र कुमार, जिनको चार साल के लिए नाडा ने और इसको नाडा ने प्रतिबंधित किया है। और नाडा इनकी खास बात यह है कि ये सभी चार साल के लिए प्रतिबंधित होते हैं। इसी तरह से एक इंटरनेशनल होती है वर्ल्ड वाली, world world anti doping agency, वाडा। वाडा ने एक देश को किया है, रसिया को, ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष 2019 के लिए जारी आईएसएसएफ रैंकिंग में कौन सा देश पहले स्थान पर है? आईएसएसएफ इंटरनेशनल शूटिंग, तो शूटिंग में तो भारत ही पहले नंबर पर रहता है, ये आपको पता होना चाहिए। तो सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर एक। इसकी फुल फॉर्म है इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट फेडरेशन और इसका हेडक्वार्टर म्यूनिक जर्मनी में है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आ जाता है, बैडमिंटन टूर्ना, टूर्नामेंट मलेशिया मास्टर 2020 पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? तो सही आंसर है इसका option number two, Kento Momota. Kento Momota ने पुरुष एकल का खिताब जीता है जो कि जापान के हैं। और वोमेन की अगर बात करें तो चेन यूफेई ने जीता है जो कि चीन के हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आ जाता है, किस भारतीय खिलाड़ी को आईसीसी की दोनों एक दिवसीय और test cricket test team of the year में शामिल किया गया है? तो इसका सही आंसर हो जाएंगे और दोनों ही सही हैं इसके, विराट कोहली और जसप्रीत बुमराह, दोनों को ही शामिल किया गया है, ठीक है। और इसके जो विराट कोहली जो हैं इन दोनों टीमों के कप्तान रहेंगे। सॉरी, विराट कोहली को ही किया है, जसप्रीत बुमराह को नहीं, गलत हो गया है, विराट कोहली को किया है और विराट कोहली इसके कप्तान रहेंगे। आईसीसी के द्वारा पुरस्कारों की सूची में पुरस्कार देख लेते हैं किसको क्या मिला है। तो ओडीआई मेंस प्लेयर मतलब वनडे में प्लेयर ऑफ द ईयर किसे मिला है? रोहित शर्मा को मिला है। और test men's player of the इसमें किसे मिला है? पैट कमिंस जो ऑस्ट्रेलिया के हैं, जो इस बार आईपीएल में बहुत महंगे बिके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, sir sir Garfield Sobers trophy में क्रिकेटर ऑफ द ईयर जो मिला है वो बेन स्टोक्स को मिला है, इंग्लैंड के हैं। टी ट्वेंटी वर्ष का सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन दीपक चहर भारत को इन्हों मिला है।
वर्ष का सबसे उभरता हुआ इमर्जिंग प्लेयर, मोस्ट इमर्जिंग, ये है मार्नस लविस, मार्नस लबसेन, ऑस्ट्रेलिया के हैं। लबुसाने जो ओपनिंग पे आते हैं शायद ये। नेक्स्ट है आपका महिला वनडे, ये एलिस पेरी को मिला है ऑस्ट्रेलिया की। महिला क्रिकेटर ऑफ द ईयर किसे मिला? ये भी एलिस पेरी को मिला है। और टी ट्वेंटी, महिला T twenty of the year किसे मिला है? ये एलिसा हीली को मिला है, ये भी ऑस्ट्रेलिया की हैं। महिला emerging cricketer of the Chanida Sutthiruang जो कि थाईलैंड की है, इनको मिला है। और महिला टी ट्वेंटी टीम की कप्तान किसे मिला है? मेग लिंक ऑस्ट्रेलिया को मिला है। नेक्स्ट आपका महिला वनडे टीम के कप्तान मेग लिंक ऑस्ट्रेलिया को मिला है। उसके बाद पुरुष ओडीआई टीम के कप्तान विराट कोहली, पुरुषों की टेस्ट टीम के कप्तान भी विराट कोहली। और associate cricketer of the year जो मिला है केली केली कोएजर जो स्कॉटलैंड के हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आ जाता है, ओलंपिक पदक विजेता कीमिया अलीजादेह का संबंध किस देश से है जिन्होंने देश को छोड़ने की घोषणा की है? तो सही आंसर है इसका option number third Iran. Iran के एकमात्र ऐसे ओलंपिक विजेता हैं जिन्होंने देश को छोड़ने की घोषणा कर दी है। ईरान के एकमात्र ओलंपिक मेडलिस्ट हैं ये। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आ जाता है, आईसीसी अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप 2020 किस देश में हुआ? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर टू दक्षिण अफ्रीका में हुआ है। इसको बांग्लादेश ने जीता है और भारत इसमें रनर अप रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, बापू नादकर्णी जिनका हाल ही में निधन हो गया किस खेल से संबंधित हैं? बापू नादकर्णी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड, क्रिकेट से संबंधित है। बापू नादकर्णी जिनका हाल ही में निधन हुआ है वो क्रिकेट से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आ जाता है, भारतीय पहलवान विनेश फोगाट ने रोम रैंकिंग सीरीज में तिरपन किलोग्राम भार में कौन सा पदक जीता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, स्वर्ण पदक जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, पुरुषों के अंतर्राष्ट्रीय मैच में थर्ड एम्पायर की भूमिका निभाने वाली पहली महिला कौन बनी है? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, जैकलिन विलियम्स। जैकलिन विलियम्स पुरुषों के अंतर्राष्ट्रीय मैच में थर्ड एम्पायर की भूमिका निभाने वाली पहली महिला बन गई हैं और ये जमैका की नागरिक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आ जाता है, एक दिवसीय क्रिकेट में सबसे तेज सौ विकेट लेने वाले स्पिन गेंदबाज बन गए हैं। सही आंसर है इसका option number four Kuldeep Yadav. इन्होंने यह कारनामा अट्ठावन मैचों में करके दिखाया, अट्ठावन मैचों में रिकॉर्ड बनाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हाल ही में हाल ही में दशक की विजडन टी ट्वेंटी टीम में किस भारतीय खिलाड़ी को शामिल किया गया है? तो सही आंसर ऑप्शन नंबर थर्ड होगा, उपरोक्त दोनों बुमराह और कोहली को किया गया है।
तो आज इसके इसके कप्तान कौन रहेंगे? ऑस्ट्रेलिया के एरोन फिंच, जो विजडन टीम सेलेक्ट की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश में शारजाह में आयोजित डिप्लोमेट कप चैंपियनशिप 2020 जीत ली है? तो सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर फोर, भारत ने ये जीत ली है, ठीक है। और शारजाह कहाँ है? ये यूएई, यूएई, यूएई में ये हुआ था और इसमें जो रनर अप रहा था पाकिस्तान रहा था, आठ टीमों ने इसने भाग लिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, रोम रैंकिंग सीरीज में कुश्ती प्रतियोगिता 2019 में किस खिलाड़ी ने स्वर्ण पदक जीता? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड, उपरोक्त दोनों, बजरंग पूनिया और रवि कुमार, दोनों ने अलग अलग किलोग्राम भार में ये जीता है। बजरंग पूनिया ने पैंसठ किलोग्राम भार में जीता है और जबकि रवि कुमार ने इकसठ किलोग्राम भार में इसको जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय पहलवान विनेश फोगाट ने रोम रैंकिंग सीरीज में तिरपन किलोग्राम भार में कौन सा पदक जीता है? तो सही आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर एक, स्वर्ण पदक ही इन्होंने जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व तीरंदाजी संघ ने किस देश पर लगाए गए प्रतिबंध को हटा दिया गया है? तो सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर थर्ड, भारत पर लगाए गए प्रतिबंध को विश्व तीरंदाजी संघ ने हटा दिया है। और अभी अभी हाल ही में अखिल भारतीय तीरंदाजी संघ के जो अध्यक्ष चुने गए हैं वो अर्जुन मुंडा को चुने गए हैं, जो कि झारखंड के पहले सीएम भी रह चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय साइकिलिस्ट एसो अल्बेन ने सिक्स डे बर्लिन टूर्नामेंट में 2020 में कौन सा पदक जीता है? सही आंसर होगा इसका ऑप्शन नंबर एक, स्वर्ण पदक इन्होंने जीता है एसो अल्बेन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में बैडमिंटन खिलाड़ी साइना नेहवाल ने कौन सी पार्टी ज्वाइन कर ली है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, भाजपा। साइना नेहवाल ने भाजपा पार्टी को ज्वाइन कर लिया है और ये हरियाणा राज्य की रहने वाली हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2020 का आयोजन कहाँ किया गया? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड, असम के गुवाहाटी में किया गया है। अब तक इनके तीन संस्करण हो चुके हैं, ठीक है, और ये तीसरा संस्करण है ये जो होगा। तो पहला संस्करण जो हुआ था दिल्ली 2018 में हुआ था, दूसरा पुणे महाराष्ट्र 2019 में और तीसरा गुवाहाटी 2020 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, खेलो इंडिया यूथ गेम 2020 में कौन सा नया खेल शामिल किया गया? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number third, lawn bowls और साइकिलिंग दोनों ही इसमें शामिल किए गए हैं। और इसमें देख लेते हैं रैंकिंग में कौन कहाँ कहाँ कौन से नंबर पे रहा है। तो सबसे ऊपर जो खेलो इंडिया यूथ गेम्स में महाराष्ट्र रहा है अठहत्तर, सतहत्तर और 101 मेडल के साथ टोटल दो सौ छप्पन मेडल इसने जीते हैं। यूपी अपना पाँचवें नंबर पर रहा है, ध्यान रखना है।
और इससे इम्पोर्टेंट फैक्ट पढ़ लेते हैं। तो खेलो इंडिया यूथ गेम्स का जो उद्घाटन किया था वो मुख्यमंत्री सर्बानंद सोनोवाल ने किया था, जो असम के मुख्यमंत्री और खेल मंत्री किरण रिजिजू ने किया था। खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2020 में जो मशाल जलाया था वो हेमा दास, ठीक है, जो असम की रहने वाली हैं, उन्होंने जलाया था, उन्हें जिन्हें ढींग एक्सप्रेस के नाम से भी जाना जाता है। और असम में कहाँ हुआ था? ये इंदिरा गांधी स्टेडियम में खेला गया था। खेलो इंडिया यूथ गेम्स का शुभांकर क्या थे? जय और विजय, ये आपको ध्यान रख लेना है, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हाल ही में Australian open tennis grand slam एकल का खिताब, पुरुष एकल का खिताब किसने जीता? तो सही आंसर इसका ऑप्शन नंबर एक, नोवाक जोकोविक, जो कि सर्बिया के रहने वाले हैं, नोवाक जोकोविक, उन्होंने जीता है। अगर महिला एकल की बात करें तो डोमिनिक थीम ने जीता है, जो कि ऑस्ट्रिया की रहने वाली हैं। सॉरी, डोमिनिक थीम जो है वो इसमें रनर अप रहे थे, गलत हो गया है, रनर अप रहे थे जो इसमें फाइनल में हार गए थे। ग्रैंड स्लैम की अगर बात करें, ऑस्ट्रेलियन ओपन सबसे पहले होता है, फिर फ्रेंच ओपन, फिर विंबलडन ओपन और उसके बाद यूएस ओपन होता है। तो ये मिड जनवरी में ये हो चुका है, हार्ड कोर्ट पर होता है, ये ध्यान रखना है। अब फ्रेंच ओपन मई जून में होगा और ये शायद मुझे लगता है टल भी सकता है क्योंकि कोरोना जैसी बीमारी चल रही है। ये क्ले कोर्ट पर होता है और जुलाई, जून जुलाई में होता है, ये ग्रास कोर्ट पर होता है विम्बलडन ओपन, और यूएस ओपन जो होता है ये अगस्त सितंबर में हार्ड कोर्ट पर ये भी। तो अब देख लेते हैं चैंपियंस मैन सिंगल में नोवाक जोकोविक जो कि सर्बिया के हैं। अगर वोमैन की बात करें तो सोफिया केनिन जो कि यूएस के हैं, ठीक है। और डबल्स की बात करें राजीव राम हैं और ये जोए सेलेब्री हैं, वैसे डबल आता नहीं है। तो क्वेश्चन ऑफ द डे आपके लिए है, सही कमेंट में सही आंसर आपको बताना है। Khelo India youth games, Khelo India university game का पहला संस्करण किस शहर में आयोजित किया जाएगा, ये आपको बताना है। और दूसरा क्वेश्चन है, हाल ही में ऑस्ट्रेलियन ओपन ग्रैंड स्लैम 2020 महिला एकल का खिताब किसने जीता, मैंने अभी आपको बताया ही है। तो दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट में कोई भी प्रॉब्लम हो तो हमें बताएं और चैनल subscribe करना बिल्कुल ना भूलें ताकि आपको हमारी वीडियो सबसे पहले मिल सके।